नमस्कार साथियों, मैं हूं अजय सीओ फाउंडर Technical Naukri Wallah। दोस्तों, आज हम फिर से आपके सामने उपस्थित है ITI भर्ती के अपडेट लेकर के। साथियों, आज के डेट में आपने देखा कि श्रम संसाधन विभाग से जो ITI अनुदेशक भर्ती की प्रक्रियाएं थी, जिस तरह से BTSC ने फाइनल हर कैटेगरी का ITI कैटेगरी में हर ट्रेड का फाइनल रिजल्ट दे दिया और उसे आगे के विभाग को अनुशंसा कर दिया। उसी के एवज में आज के डेट में आपने देखना देखा कि किस तरह से श्रम संसाधन विभाग की ओर से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया और इस नोटिफिकेशन के माध्यम से बताया गया कि श्रम संसाधन विभाग एक बार फिर से आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करेगी। ठीक है, तो ये जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रियाएं होगी उसमें आपको वो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट मांगे जाएंगे, साथ ही कुछ नए प्रकार के भी डॉक्यूमेंट का डिमांड किया गया है। तो आज की वीडियो में हम वही देखने वाले हैं कि श्रम संसाधन विभाग की ओर से जो वेरिफिकेशन दोबारा होने वाली है किस डेट को होगी तथा को कौन-कौन से डॉक्यूमेंट का डिमांड किया जाएगा। ठीक है, तो आ, आप जिस तरह से श्रम संसाधन विभाग के ऑफिशियल वेबसाइट पर जैसे ही आप जाएंगे तो यहाँ पे आप लेटेस्ट न्यूज में देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, कि ज्ञापांक तेईस अठारह बिहार तकनीकी सेवा आयोग पटना द्वारा आयोजित विज्ञापन संख्या सात तेईस छत्तीस तेईस के आधार पर अनुदेशक के विभिन्न व्यवसाय अनुदेशक के पद पर निदेशालय नियोजन एवं प्रशिक्षण के विभिन्न ITI में नियुक्ति हेतु अनुशंसित अभ्यर्थी के दस्तावेज सत्यापन के संबंध में। साथियों, यहाँ पे इसका सब्जेक्ट साफ बताया जा रहा है कि जो भी अनुशंसा हुए हैं इंस्ट्रक्टर के रूप में, इन सारे का जो है दस्तावेज सत्यापन कराए जाएंगे, जिसका जो है डेट और तिथि यहाँ पे आपको दिया जा चुका है। ठीक है, तो उसके एवज में आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना है। ठीक है साथियों, तो इस पीडीएफ में देखेंगे क्या क्या चीज का डिमांड किया गया है। साथियों, इस पीडीएफ को पढ़ेंगे किस तरह से क्या क्या चीज डिमांड किया गया है। इसमें सब्जेक्ट आपका वही है। ठीक है, इसके डिटेल में बताया जा रहा है कि विज्ञापन संख्या सात तेईस से छत्तीस तेईस के आधार पर अनुदेशक संवर्ग के विभिन्न व्यवसायी के पद पर निदेशालय नियोजन और प्रशिक्षण के विभिन्न औद्योगिक संस्थान या कार्यालय में नियुक्ति हेतु अनुशंसित अभ्यर्थी के शैक्षणिक एवं अन्य संगत प्रमाण पत्र, अभिलेख, बायोमेट्रिक की जांच, सत्यापन के संबंध में प्रेस व्यक्ति तथा सीरीज संलग्न करते हुए अनु, अनुरोध है कि इसे राज्य के प्रमुख हिंदी दैनिक समाचार पत्र में शीघ्र प्रकाशित करने की कृपा की जाए। साथियों, कल के डेट में आप जो है विभिन्न समाचार पत्र में भी इस नोटिफिकेशन को देख पाएंगे, इसी के संदर्भ में अनुरोध किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट जो है प्रेस विज्ञप्ति क्या होगी यहाँ पे आप देख पाएंगे, कल के पेपर में आपको कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, इसमें व्यवसायवार जो है आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने का फैसला लिया गया है। आप देख पाएंगे कि 29 अगस्त को, ठीक है, 29 अगस्त को आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तीन ट्रेडों का होना है, ठीक है, तीन ट्रेड का होना है, मैकेनिक, डीजल, प्लम्बर और इलेक्ट्रीशियन। 29 अगस्त को वेरिफिकेशन होगा। आपका जो वेरिफिकेशन 8 बजे सुबह से प्रारंभ हो जाएगी, ठीक है साथियों। बाकी जो ITI कैटेगरी के ट्रेड है उनका आपका 30 अगस्त को वेरिफिकेशन होगी, ये भी 8 बजे सुबह में जो है आपका प्रारंभ हो जाएगी। ये जो वेरिफिकेशन कराने का जो निर्णय लिया गया है साथियों, इसका वेरिफिकेशन स्थल की अगर बातें करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका जो वेरिफिकेशन कहाँ होने वाला है। आपका वेरिफिकेशन दशरथ मांझी श्रम एवं नियोजन अध्ययन संस्थान, ठीक है, वेटनरी कॉलेज के निकट पटना में आपका जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन व्यवसायवार दस्तावेज का सत्यापन कराया जाएगा, ठीक है साथियों। तो आपने यहाँ पे देखा कि किस डेट में किस ट्रेड का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है और कहाँ पे होना है, ठीक है। श्रम और नियोजन अध्ययन संस्थान जो है दशरथ मांझी पथ में वहाँ पे होना है। तो कुछ इस तरह से आपने देखा, ठीक है। इस डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान वो कौन कौन सा डॉक्यूमेंट आपको लेकर के जाना है, तो साथियों जिस तरह से BTSC ने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया था और वो उन्होंने जो अनुलग्नक सूची डिमांड किया था, जारी किया था, जिसके एवज में आपको सारा डॉक्यूमेंट आपने ले जा करके वहाँ पे वेरिफिकेशन कराया था, उतना सारा डॉक्यूमेंट आपको लेकर के जाना ही है, ठीक है। उसके अलावा दो प्रकार के नया यहाँ पे डॉक्यूमेंट का चर्चा किया गया है, तो देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देख लेते हैं क्या क्या चीज के बारे में बताया जा रहा है। साथियों बताया जा रहा है कि प्रमाण पत्र सत्यापन के लिए सभी अभ्यर्थी निम्नलिखित प्रमाण पत्र की मूल प्रति तथा उनकी दो दो सेल्फ अटेस्ट छायाप्रति अपने साथ अनिवार्य रूप से लाएंगे। साथियों आपको ओरिजिनल लेके जाना है, ओरिजिनल के साथ साथ दो सेट में जो है सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी लेके जाना है, ठीक है। तो इस लिस्ट के अनुसार भाई क्या क्या चाहिए देख लेंगे। पहला चाहिए मैट्रिक परीक्षा उत्तीर्णता का मूल अंक पत्र एवं मूल प्रमाण पत्र, ठीक है, मैट्रिक का मार्कशीट और सर्टिफिकेट, ठीक है, ओरिजिनल प्लस दो सेट में। राष्ट्रीय शिक्षुता प्रमाण पत्र या राष्ट्रीय व्यवसाय, ठीक है, ITI या अप्रेंटिस जिस पर भी जिन्होंने अप्लाई किया है उनका सर्टिफिकेट और मार्कशीट दोनों यहाँ पे लगेगा, ठीक है। नेक्स्ट है अनुभव एवं प्रशिक्षण शिक्षण देने के लिए अधिमानी अर्हता प्रमाण पत्र, ठीक है साथियों, Experience Certificate जो आपका है वो लेके जाना है। इसके अलावा अन्य उच्चतर शैक्षणिक योग्यता से संबंधित प्रमाण पत्र, जो भी शैक्षणिक योग्यता इस सब के अलावा है, ठीक है, जो आवेदन पत्र के साथ आपने संलग्न किया है, ठीक है, हायर एजुकेशन का, तो वो सारा डॉक्यूमेंट आपको लेके जाना है। पांचवा करा है यदि अभ्यर्थी सरकारी कर्मचारी है तो एम्प्लॉयर से नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट। साथियों अगर आप किसी डिपार्टमेंट से ऑलरेडी जुड़े हुए हैं तो आपको अब जो है एनओसी सर्टिफिकेट का डिमांड किया गया है, एनओसी सर्टिफिकेट लेकर के जाना है, ठीक है साथियों।
इसके बाद फिर हम बात करेंगे छह नंबर में क्या बताया जा रहा है। छह नंबर में बताया जा रहा है कि अनुमंडल पदाधिकारी द्वारा निर्गत जाति प्रमाण पत्र चाहिए, ठीक है। ये जो है जाति प्रमाण पत्र अनुसूचित जाति जनजाति कैटेगरी के लिए रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट जो है सात नंबर में कह रहा है कि बिहार राज्य सरकार की नौकरी के निमित्त जिला पदाधिकारी अथवा उनके द्वारा प्राधिकृत अपर समाहर्ता स्तर के पदाधिकारी द्वारा निर्गत क्रीमी लेयर प्रमाण पत्र या पिछड़ा वर्ग अति पिछड़ा वर्ग के लिए। साथियों, ठीक है, पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग, ठीक है, ओबीसी और ईबीसी के लिए जो है आपको क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र लेके जाना है, जो कि ऑलरेडी आपने बीटीएससी के दौरान वेरिफिकेशन करवाया है, ठीक है। तो ये सर्टिफिकेट आपको जो है लेके जाना है। नेक्स्ट बात करेंगे आठवां, बिहार तकनीकी सेवा आयोग पटना द्वारा निर्गत प्रवेश पत्र, ठीक है साथियों, बीटीएससी के द्वारा जो प्रवेश पत्र निर्गत किए गए थे वो भी आपको लेकर के जाना है, ठीक है साथियों। इस प्रवेश पत्र की अगर बातें करेंगे तो क्या क्या चीज हो जाएगा, आपका जो रिटर्न वाला एडमिट कार्ड था, ठीक है, रिटर्न एग्जाम का, वो भी हो जाएगा, और साथ ही जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुए थे, ठीक है, कॉल लेटर की अगर बात करेंगे तो चूंकि यहाँ पे कॉल लेटर तो नहीं लिखा हुआ है, ठीक है, तो आपको जो है कॉल लेटर भी लेके चले जाना है एक्स्ट्रा में, अगर डिमांड किया जाता है तो आप वहां पे ताकि दिखा पाओ, ठीक है, तो वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वाला कॉल लेटर भी रख ही लेना है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो एडमिट कार्ड की बात की कहा जा रहा है, ये रिटर्न एग्जाम की बात हो रही है, ठीक है, तो वो वाला आपको एडमिट कार्ड लेके जाना है, जो कि बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे कि मेरा गुम हो गया है, तो इस तरह का कुछ कुछ इशू आया था। नेक्स्ट बात करेंगे सक्षम पदाधिकारी द्वारा निर्गत अस्थायी आवासीय प्रमाण पत्र, ठीक है, अगर आप बिहार के हैं तो आपको आवासीय प्रमाण पत्र जो भी था बना हुआ वो लेके जाना है। इनके अलावा, ठीक है, दस नंबर पॉइंट कर रहा है कि पूर्ण रूप से भरा हुआ चरित्र एवं पूर्ववृत्त सत्यापन विहित पत्र <clears throat> दो प्रति में, ठीक है, अभ्यर्थी अपने साथ लाएंगे। उक्त विहित पत्र श्रम संसाधन विभाग के ऑफिशियल वेबसाइट पर उपलब्ध है। साथियों, जो दो नए डॉक्यूमेंट की हमने बात किया तो वो यही एक डॉक्यूमेंट है, ठीक है, आपको सत्यापन प्रपत्र लेकर के जाना है, जिसका जो है फॉर्मेट नीचे संलग्न है। इसके अलावा एक और जो है आपको एफिडेविट करके ले जाना, जो कि बारह नंबर में दिया हुआ है, तो इसको भी देखेंगे, ठीक है। पहला जो नया डॉक्यूमेंट था आपका सत्यापन प्रपत्र, ये लेके जाना है दो सेट में, ठीक है। दूसरा कह रहा है कि सक्षम प्राधिकार द्वारा निर्गत दिव्यांगता, अगर दिव्यांगता से रिलेटेड है तो आपको लेके जाना है। नया एक सर्टिफिकेट की बात करेंगे साथियों यहाँ पे, तो ये जो है आपका एफिडेविट है, कौन चीज है, एफिडेविट है, ठीक है, ये एफिडेविट बनवा के ले जाना है। बताया जा रहा है कि अनुमंडल पदाधिकारी या कार्यपालक दंडाधिकारी द्वारा निर्गत विहित पत्र में इस आशय का शपथ पत्र की सभी प्रमाण पत्र अभिलेख सही है, उनके विरुद्ध थाना में अथवा न्यायालय में कोई भी मामला विचाराधीन नहीं है या दर्ज नहीं है, उनका आचरण जो है प्रतिकूल नहीं है, ठीक है। शपथ पत्र का विहित पत्र भी जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर दिया हुआ है। साथ ही जो दो नए डॉक्यूमेंट है, ये दोनों नए डॉक्यूमेंट का फॉर्मेट आपको नीचे दिया हुआ है, तो वो दोनों जो है पहला कि सत्यापन प्रपत्र लेके जाना है दो सेट में, और दूसरा जो है साथियों आपको एक एफिडेविट करवाना है। एफिडेविट में मतलब स्पष्ट मेंशन होना चाहिए कि आपके विरुद्ध किसी तरह का न्यायालय में कार्रवाई नहीं किया है, नहीं है, आपके विरुद्ध किसी तरह का थाने में केस वगैरह नहीं है, ठीक है। और साथ ही आ, इसका जो है आपका फॉर्मेट दिया हुआ है। इसके अलावा आपको जो है नेक्स्ट लेकर के जाना है पासपोर्ट साइज का चार रंगीन फोटो, ठीक है, रिसेंटली वाला। फिर नेक्स्ट कह रहा है कि कोई फोटोयुक्त दस्तावेज जो अभ्यर्थी की पहचान को प्रमाणित करे, जैसे Aadhaar card, driving licence, passport, ration card, PAN card इत्यादि जो है एक आपको आईडी प्रूफ भी लेकर के जाना है, ठीक है साथियों। <clears throat> नेक्स्ट बता रहा है कि प्रमाण पत्र की जांच हेतु सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों को किसी तरह का यात्रा व्यय देय नहीं होगा, ठीक है साथियों। यदि कोई अभ्यर्थी उपेक्षित मूल प्रमाण पत्र के साथ जांच हेतु उपयुक्त कार्यक्रम के अनुसार उपस्थित नहीं होते हैं तो उनकी अभ्यर्थी के संबंध में विधि सम्मत निर्णय लिया जाएगा। साथियों जो ऊपर मेंशन दिया हुआ है डेट तारीख, ठीक है, उस डेट में सारे डॉक्यूमेंट लेकर के आपको दोबारा वेरिफिकेशन करवाना है। अगर आप वहां पे अनुपस्थित होते हैं किसी भी कारण से तो वहां से आपको विधिवत जो भी है निर्णय वो ले लेगी, ठीक है। आपको डिसमिस भी किया जा सकता है या मौका भी मिल सकता है, ये चीज मेंशन नहीं है। जो भी वहां पे आपको आयोग जो है या विभाग जो है श्रम संसाधन विभाग का जो नियोजन में प्रशिक्षण, वो अपने अनुसार से वहां पे आप पे कार्रवाई कर देगी, ठीक है साथियों। अगर फॉर्मेट की बात करेंगे तो आप देख सकते हैं सत्यापन प्रपत्र इस तरह का है, ठीक है, फॉर्मेट है इस तरह का। यहाँ पे आपको एक फोटो चिपका लेना है पासपोर्ट आकार का, ठीक है, रिसेंटली इस पे सारा चेतावनी लिखा हुआ है, ठीक है, क्या क्या चीज लिखा हुआ है इसको भी देख ही लेते हैं। इस सत्यापन पत्र में गलत सूचना भरना अथवा वास्तविक तथ्य छुपाए जाने वाले अयोग्य माने जाएंगे, तदनुसार अभ्यर्थी को सरकारी नौकरी के लिए अनुपयुक्त घोषित किया जा सकता है, ठीक है। आपको इस सत्यापन में किसी तरह से फॉल्स न्यूज नहीं डालना है, ठीक है। इस प्रपत्र को पूरा करने व प्रस्तुत करने के बाद अभ्यर्थी को हवालात में डाला गया हो, गिरफ्तार किया गया हो, उस पर मुकदमा मुकदमा चलाया गया हो, अर्थदंड लगाया गया हो, उस पर कोई दोषारोपण हो, बहिष्कृत किया गया हो, किसी भी तरह से आपका अंदर जो है अगर मामला है, ठीक है, तो सत्यापन पत्र पत्र में जो है आपको वहां पे मेंशन करना है। ऐसा नहीं किया जाना पर यह माना जाए कि अभ्यर्थी वास्तविक रूप से तथ्य को छुपा रहा है, ठीक है। यदि व्यक्ति की सेवा के दौरान किसी भी समय यह पता चलता है कि उसके सत्यापन प्रपत्र में कोई गलत सूचना भरा हुआ है तो स्वाभाविक तथ्य को छुपाया है, तो उसकी सेवा जो है आपकी समाप्त कर दी जाएगी बाद में जाके, ठीक है। इसलिए छुपाना छुपाना नहीं है, इस प्रपत्र को भरना है स्पष्ट रूप से। क्या क्या चीज भरना है भाई, तो यहाँ पे जैसे कि पूछा जा रहा है, पहला उपनाम सहित यदि कोई हो पूरा नाम आपका देना है, ठीक है। कुल नाम में अंशतः कुछ जोड़ा अथवा निकाला हो तो भी दे देना है। वर्तमान आपका पता क्या है, ठीक है, मकान नंबर, गली, शहर, सारा चीज देना है। तीसरा घर का पूरा पता देना है, ठीक है। फिर आपको बता रहा है गत पांच वर्ष के दौरान उन स्थान का ब्यौरा दे।
जहां आपने एक समय में एक वर्ष से अधिक अवधि के लिए निवास किया है, ठीक है। इक्कीस वर्ष की आयु पूरा करने के बाद यदि आपने पाकिस्तान अथवा अन्य देश में रहा है तो वहां का भी ब्यौरा देना है, ठीक है साथियों। पाँच साल के रिसेंटली पाँच साल के अंदर अगर आप अपना जो है रेसिडेंशियल को छोड़ के अन्य जगह पे रहे हैं लगातार एक साल से ऊपर, तो उसका ब्यौरा यहाँ पे देना है साथियों, ठीक है। जो भी ब्यौरा मांगा जा रहा है आपको छुपाना नहीं है, ठीक है। फिर आपको ये पूरा डिटेल भरना है, ठीक है। आपका एड्रेस हो गया, पूर्व काल में उल्लिखित किसी ऑफिस में अगर वहाँ काम किए हैं तो, तो इसको जो है आपको पूरा गौर से पढ़ना है, क्या क्या चीज़ मांगा है, ठीक है। और सारा चीज़ आपको दर्शाना है, राष्ट्रीयता क्या है, जन्म तिथि, वर्तमान आयु क्या है, मैट्रिक सर्टिफिकेट में आपकी आयु क्या है, जिले का नाम क्या है, किस जिला से संबंध है आपका, ठीक है। आपके पिता मूलतः किस जिला के निवासी, आपका धर्म क्या है, कौन सा कैटेगरी है, ये तमाम जो है डिटेल है, ठीक है। इसके बाद फिर आएंगे कि पंद्रह वर्ष की आयु तक आपने कौन कौन से स्कूल कॉलेज से शिक्षा ग्रहण किया है, ठीक है। अगर आप काम कर रहे हैं किसी डिपार्टमेंट में जॉब कर रहे हैं तो आपका जॉब का यहाँ पे डिटेल दर्शाना है, इत्यादि जो भी है इसको आप डिटेल पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। फिर आगे जो है यस नो करना है, क्या कभी आपको हिरासत में रखा गया है तो नो कर देना, अगर नहीं तो क्या आपको कभी नज़रबंद किया गया है, क्या कभी आप न्यायालय में आपका अर्थदंड डाला है, ये सारा चीज़ को डिटेल से केयरफुली पढ़ के आपको देना है डिटेल जानकारी। और लास्ट में यहाँ पे आपको हस्ताक्षर करना है, तारीख स्थान देना है, ठीक है। बाकी चीज़ जो है कार्यालय के द्वारा यहाँ पे लिखा जाएगा। नेक्स्ट एफिडेविट की बात करेंगे साथियों, तो आपको ध्यान देना फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट से जाके एफिडेविट करवा लेना है, ठीक है। और इस एफिडेविट में एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं लिखवाना है, सेम इस फॉर्मेट को जाके कॉपी करवा देना है, ठीक है। और फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट से आपको साइन और मोहर करवा के बनवा लेना है और यहाँ पे वकील के सामने साइन करना है। फिर वकील अपना जो भी है आपको वकील बाकी चीज का गाइडलाइन कर देंगे। तो साथियों, जिस तरह से आपने देखा कि BTSC अपने स्तर से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाने के बाद जब अनुशंसा की, ठीक है, तो फिर से श्रम संसाधन विभाग के अंतर्गत जो कार्यरत संस्था है, ठीक है, निदेशालय है नियोजन एवं प्रशिक्षण पक्ष पटना नियोजन भवन जो है, ये फिर से आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाने का फैसला किया। तो साथियों, इन्होंने जो है नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको जानकारी दिया, कल आप न्यूज़पेपर में भी देख पाएंगे। तो साथियों, निर्धारित जगह एवं जो डेट है उसके अनुसार इनके जो भी नोटिस नोटिस है, ठीक है, जो भी इंस्ट्रक्शन है उस इंस्ट्रक्शन को पालन करते हुए आपको दोबारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सुनिश्चित करवाना है, ठीक है, आपको करवा लेना है, तभी अब आगे की जो प्रक्रियाएं हैं ज्वाइनिंग से संबंधित, ठीक है, उसमें आप भाग ले पाएंगे। तो साथियों, इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है और आपका और भी जो साथी है जहां तक यह मैटर नहीं पहुंच पाया है उस साथियों तक भी वीडियो को जरूर पहुंचाए ताकि उन्हें भी जानकारी प्राप्त हो सके और वो भी अपना जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन फिर से करवाना सुनिश्चित कर सके। I hope साथियों इस आ, जानकारी के बारे में आपको ये जो नोटिफिकेशन आया है इसके बारे में आपको जानकारी मिल चुकी होगी। फिर भी आपके मन में किसी तरह का डाउट है साथियों तो आप डायरेक्ट हमें कमेंट कर सकते हैं, आप हमें व्हाट्सएप ग्रुप में भी लिख सकते हैं। तो मिलते हैं साथियों नए वीडियो में नए जानकारी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, thank you so much दोस्तों।